तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना अच्छा सीन है, ठीक है। यहाँ पे सनसेट भी होने वाला है। और आज की वीडियो में आपको जो है सो हम रिव्यू करके बताएंगे एक ऐसी बाइक का जो कि हर एक के फैमिली में मिल ही जाता है, जो कि है भाई Passion Pro, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका जो है सो फ्रंट लुक कुछ ऐसा है। ये 2015 मॉडल का है और इसमें आपको बताएंगे कि यदि आप Passion Pro लेने का सोच रहे हैं तो आपको जो है सो लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, ठीक है। पूरा का पूरा डिटेल बता देंगे, क्योंकि भाई नौ साल हो चुका है इस बाइक को और कोई ऑनर जो कि इसको नौ साल से चला रहा है उसको पता होगा कि क्या प्रॉब्लम है इस बाइक में, माइलेज कितना है इसका, सब चीज़ एक ऑनर को पता ही होगा। पहले आप इसकी कंडीशन देख लो, पीछे से भी देख लो, नंबर यहाँ पे आप सर्च करके देख सकते हैं कितना साल हुआ है, कितना क्या चीज़ नहीं हुआ है, सब चीज़ देख लेना। और पेंट भी भाई साहब अभी अभी तक मतलब कि एकदम मस्त है, ठीक है, उतना कुछ प्रॉब्लम आया नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो है सो उतना साफ वाफ करके रखते नहीं है, <laughs> इसीलिए थोड़ा गंदा है। और कितने किलोमीटर चली है वो भी आपको दिखाई देते हैं, हम ही को साफ़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तैंतीस हज़ार नौ सौ संतावन किलोमीटर चली हुई है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्विस रिमाइंडर भी यहाँ पे आ रहा है, तो इनको जैसे सर्विस भी करवाना होगा करवा लेंगे। और फिर आप देख सकते हैं कि इसका जो है सो मतलब भाई कंडीशन एकदम सही है, सेल्फ से अभी ये जो है सो स्टार्ट हो ही जाती है। सेल्फ टिपना भाई, हाँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सेल्फ से भी आराम से स्टार्ट हो जाती है, लेकिन ये बंद काहे हो गया?
बंद किए हैं इसीलिए बंद हुआ है।
ओ तो चलिए आप मिलवाते हैं इसके ऑनर से। तो ये हैं उज्जवल भाई, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इन्हीं की ये जो है सो बाइक है। नौ साल से तो भाई तुम नहीं चला रहा होगा, <laughs> तीन चार साल से चला रहा है, और इतना एक्सपीरियंस काफ़ी होता है कि बाइक के बारे में मतलब कि नॉर्मल पूरा डिटेल इसको पता है, ठीक है।
हाँ अभी तीन चार साल से चलाने की चालू किए हैं। हाँ।
तो माइलेज कितना दे देता है बाइक?
माइलेज पचास की देती है।
पचास दे देता है।
हाँ पचास पैंतालीस। अब आपका कंडीशन किस हिसाब से आप रख रहे हैं अपने बाइक को उस पर निर्भर करता है। मतलब इसका रेगुलर आप ये करवा रहे हो, रेगुलर बेसिस पे अगर सर्विसिंग करवाओगे तो थोड़ा ज़्यादा देगा, पचपन तक जाएगा। लेकिन मैं रेगुलर बेसिस पे सर्विसिंग नहीं करवाता हूँ, इसीलिए मेरा फोर्टी फाइव टू फिफ्टी के बीच में ही रहता है। और अभी जैसे कि हम लोग ऑफ रोडिंग कर रहे हैं, इस खेत में चला रहे हैं, तो यहाँ तो एवरेज और कम देगा ही ना। तो ये इस पर भी डिपेंड करता है कि आप उसको कैसे रोड पे चला रहे हो, फ्लैट सरफेस पे चला रहे हो या खेत में चला रहे हो।
तो आप देख सकते हैं कि इसको जो है सो पचास का माइलेज ये बाइक दे देती है, और मेरी भाई अपाची वहाँ पे लगी हुई है, वो भाई तीस का देता है, ठीक है। और ज़्यादा अगर स्पीड भगा दिए तो भाई उससे भी कम चल जाता है, और मतलब सप्ताह में हमको तेल भरवाना पड़ जाता है अगर हम डेली चलते हैं तब। और यदि आप Passion Pro ले लेते हैं तो भाई नौ साल के बाद भी आपको जो है सो इतना ज़्यादा माइलेज देखने को मिल जाता है, ठीक है। एक बार भरवाओ और आराम से घूमते रहो। स्प्लेंडर से तो कम ही माइलेज है, लेकिन भाई ये बाइक जो है सो दिखने में भी अच्छी लगती है।
और चार लोग को भी बैठा के घुमा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
और हाँ, चार लोग को भी आराम से इस पर बैठा सकते हैं। स्प्लेंडर हल्का छोटा है तो उस पर नहीं बैठा सकते हैं, लेकिन इसमें भाई आराम से बैठ जाता है, ठीक है। बात कर लेते हैं कि भाई इसका जो है सर्विस में कितना खर्चा आ जाता है, तो कितना आता है
तो इसके सर्विस में खर्च आता है आठ सौ से हज़ार रुपये के करीब, जिसमें कि आपका मोबिल हो जाता है साढ़े चार सौ का। आपके किस कंपनी का मोबिल लेते हैं उस पर निर्भर करता है। एयर फिल्टर और बाकी रिंच पिलास से इसका नट पार्ट कटता है तो उसका जितना लगेगा वही आठ नौ सौ रुपये, उससे ज़्यादा तो नहीं लगेगा।
और कितना दिन में मतलब करवाना पड़ता है।
कितना दिन में दो हज़ार किलोमीटर चलने के बाद, तो आप पे निर्भर करता है कि आप दो हज़ार किलोमीटर कितने दिन पे चलाते हो।
तो आप देख सकते हैं कि भाई इसका जो है सो मतलब चलाने उलाने में कोई भी दिक्कत नहीं है। इंजन तो अभी तक नहीं खुला है, तो इंजन में भी इसके कोई प्रॉब्लम नहीं आया भाई ही।
नहीं नहीं, कभी नहीं खुला है। और ऊपर से ये गाड़ी है जो आपको क्या कहा जाता है, इससे मेरा एक्सीडेंट हो चुका है दो दो बार, वो भी बहुत ज़्यादा डेंजरस एक्सीडेंट हुआ था, लेकिन मेरा बाइक पूरा फिनिश हो चुका था सामने वाला इसका पोर्शन, लेकिन इसको चालक को कुछ भी नहीं हुआ था। तो ये
ये तो भाई हर एक ऑनर का मतलब अपने गाड़ी को लेकर के प्यार रहता ही है। तो भाई मतलब इसको जो है सो नौ साल हो गया है, लेकिन हम भी इसको चलाए थे भाई। चलाने में बाइक एकदम मस्त है, ठीक है। आप यदि Passion Pro लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। बहुत लोगों का ओपिनियन रहता है कि भाई ये गाड़ी में मतलब कि सर्विस कॉस्ट ज़्यादा लग जाता है या फिर जो भी, तो आपको जो है सो पता चल ही गया होगा। और किक भी आप देख सकते हैं कि दिया हुआ है, आई थिंक कि नए वाले में किक नहीं आता होगा, तो इसमें लेकिन है।
लेकिन ये किक काम भी करता है, काम भी करता है, आपको दिखा देते हैं।
हाँ किक भी काम करता है, ये जो है सो दिखा रहे हैं चला करके।
Wait for a minute bro.
तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो है सो किक से स्टार्ट हो चुका है।
और इसमें ये भी है,
बंद करिएगा। और
इसमें ये भी है, इंडिकेटर भी है कि आपका नीचे स्टैंड लगा हुआ है कि नहीं, ये भी आप सामने देख सकते हो।
देखिए 2015 में इस बाइक में आपको जो है सो ये सब फीचर भी मिल रहा था। हर एक बाइक में नहीं मिलती थी भाई, ठीक है। स्प्लेंडर में तो मिलता ही नहीं था 2015 में, अब जाके आने लगा है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें ये सब फीचर भी आती थी। तो अभी यदि आप ये बाइक लेना चाहते हैं तो आप जो है सो ले सकते हैं। और ये बाइक भी मतलब कि यार एकदम मस्त है।
इसको बस फिफ्टी सिक्स थाउजेंड में 2015 में।
कब? 2015 में इनको 56,000 का पड़ा था। आज जो है सो इस बाइक का आई थिंक कि एक लाख से ऊपर ही दाम होगा, ठीक है। और चलाने में सब चीज़ में एकदम बाइक मस्त है, आप इसको जा करके आराम से ले सकते हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। कोई भी डाउट हो इस गाड़ी से रिलेटेड कमेंट में ज़रूर पूछ लीजिएगा, ठीक है। कोई भी क्यूरी, किसी भी तरह का क्यूरी हो आप जो है सो कमेंट में पूछ सकते हैं। तो ये जो बाइक था वो हमारे उज्जवल भाई का था, इनका भी एक यूट्यूब चैनल है, आप जाकर के सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस बाइक से ब्लॉग बनाते हैं, ठीक है। और कोई भी प्रॉब्लम होगा अगर, ठीक है, तो इनके ब्लॉग में आप जाकर के देख ही सकते हैं कि भाई इस बाइक से कुछ प्रॉब्लम हुआ है कि नहीं हुआ है। तो आप जो है सो पूरा का पूरा रिव्यू ले लिए, इनके चैनल का लिंक जो है सो हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप जाकर के देख लीजिए। स्कॉर्पियो में जो है सो आप इंटीरियर मॉडिफिकेशन में क्या कर सकते हैं, हम जो है सो अपने चैनल पर बता चुके हैं, आप जाकर के देख सकते हैं, ठीक है।
और कुछ ही दिनों में वरना का रिव्यू भी आएगा।
और हाँ, वरना का भी वीडियो जो है सो कुछ ही दिन में चैनल पर आने वाली है। वरना एक काफ़ी फेमस गाड़ी है, आप जानते ही हैं। तो
और मेरे पास वो 2009 मॉडल का है,
हाँ, 2009 मॉडल का है इनके पास, ठीक है,
लेकिन अभी भी चलता है राफ्टिक कंडीशन में रोड पे।
चलता है, वो भी आपको दिखाएंगे, ठीक है। अगर आपको उसका रिव्यू चाहिए तो कमेंट में बता दीजिएगा, हम उसका भी दिखाएंगे। 2009 मॉडल का गाड़ी है और वो कैसा है अभी वो भी आपको बताएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।